हिमाचल प्रदेश की राजधानी Shimla में बारिश ने जगह जगह आफत बरपाया है। इस वक्त हम लोग Shimla के Krishna Nagar इलाके में है और यहाँ चार पांच मकान Landslide की वजह से नीचे ढह गए हैं और स्लॉटर हाउस भी था, वो भी आपको गिरा हुआ दिख रहा है। मलबे की शक्ल में इस वक्त आप लोग देख सकते हैं। एक डेड बॉडी यहाँ से निकाली जा चुकी है और NDRF और himachal pradesh पुलिस के लोग यहाँ तैनात हैं। यहाँ से आगे जाने की इजाजत नहीं है, लेकिन ऊपर की तस्वीरें आप देख सकते हैं। मलबा और ऊपर की तस्वीरों से आपको अंदाजा लग, लग सकता है कि किस तरह से मकान गिरे होंगे। चार पांच मकान जिन्हें नोटिस दिया गया था, कुछ लोग वहां कोई मौजूद नहीं था, लेकिन स्लॉटर हाउस में दो से तीन लोग मौजूद थे और एक डेड बॉडी निकाला जा चुका है। किस तरह की भयावह तस्वीरें, Landslide कल करीब पांच बजे हुआ था। राज्य के मुख्यमंत्री ने भी इस तस्वीर को, इस वीडियो को ट्वीट किया था कि कैसे चार पांच मकान भरभरा कर गिर पड़े और स्लॉटर हाउस है, जो तस्वीरें आपको हमारे कैमरा पर्सन दिनेश देहड़ी दिखा रहे हैं, क्रेन लगे हुए हैं। एक डेड बॉडी यहां से मिला है, एक या दो व्यक्ति के फंसे होने की आशंका अभी भी जताई जा रही है। NDRF के लोग यहां मौजूद हैं, हमारे साथ NDRF के अधिकारी भी हैं। रूप शरण जी, किस तरह से ऑपरेशन आगे चलाया जाएगा, क्या कुछ है इसमें? और चालीस पचास मकान, आपको एक बार फिर तस्वीरें दिखा दे शालिनी, ऊपर के जो चालीस पचास मकान आप देख रहे हैं, उस उन मकानों को खाली करा दिया गया ताकि आने वाले वक्त में किसी तरह का भूस्खलन हो तो वो भी मकान अगर गिरे तो जान माल की क्षति ना हो। हालांकि कुछ लोग अभी भी हमें कैमरे पर दिख रहे हैं जो कि बगल के मकान में। हमारे साथ रूप शरण है जो कि NDRF के अधिकारी हैं। किस तरह से रेस्क्यू अब चलाएंगे, कितने लोग फंसे हुए हैं?
मैं इंस्पेक्टर ऑफिसर फोर्टीन NDRF.
जी।
हमारी चौदह तारीख को दो टीमें नालागढ़ से श्री बलजिंदर सिंह कमांडेंट फोर्टीन NDRF के आदेशानुसार यहाँ Shimla पहुँची थी। पंद्रह तारीख को हमने शिव मंदिर बावली में जो सिमर हिल में है वहाँ rescue operation किया।
यहाँ क्या करने आए हैं आप लोग?
यहाँ पे हम वहाँ ऑपरेशन कर रहे थे तो शाम के लिए वहाँ से पता लगा कि यहाँ पे एक पाँच छः बिल्डिंग कोलैप्स हो गई हैं, तो वहाँ हमारी एक टीम वहाँ ऑपरेशन करती रही, दूसरी टीम हमारी यहाँ पहुँच गई।
हाँ जी, हम्म,
तो दोनों टीमें हमारी यहाँ पे Shri Bhagwat Singh Rajput second in command के सुपरविजन में काम कर रही हैं।
हाँ,
तो यहाँ पहुँचने के पर हमने rescue operation स्टार्ट किया और रात में हमने एक डेड बॉडी को यहाँ से रिकवर किया।
ठीक है।
अब नेक्स्ट हमारा ऑपरेशन अभी कंटिन्यू है, अभी एक से दो लोग यहाँ फंसे होने की संभावना है।
संभावना एक या दो लोग फंसे हुए हैं। ऊपर के कितने मकानों को खाली कराए? ऊपर के जो मकान दिख रहे हैं वहां, जो ऊपर में हमें कुछ मकानों पे कुछ लोग दिख रहे हैं, वहां देख सकते हैं बालकनी में, तो उन लोगों को हटाया नहीं है।
वो प्रशासन ने उनको चेतावनी दे रखी है, प्रशासन उनको हटाने की कार्रवाई कर रहा है। हमारा NDRF का काम है रेस्क्यू करना, तो हम यहाँ पे रेस्क्यू कर रहे हैं। हमने बता दिया उनको भी, प्रशासन को, कि उनको भी हटा दिया है, खतरा हो सकता है, तो प्रशासन ने उनको चेतावनी दे दिया और हटा भी दिया।
तो आपका मकान यही है?
आपका? हाँ, तो क्या अब आप कहाँ क्यों जा रहे हैं वहाँ?
हाँ इधर ही है। अरे थोड़ा सामान वामान निकालते हैं ना, सामान निकालते हैं खाने पीने का।
हाँ, कितने मकानों को नोटिस दिया गया?
इधर तो सबको करीब मैं पचास साठ बजे को।
तो देख सकते हैं ये लोग जो हैं जिन्हें पुलिस बीच बीच में जिनके मकान को नोटिस दिया गया, आप भी ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ये लोग ऊपर जा रहे हैं। आपको जो दिख रहा होगा यहाँ के रिहायशी इलाके में जो लोग रहते हैं वो लोग ऊपर जा रहे हैं ताकि कुछ सामान खाने का या जरूरी जो सामान है उसे निकाल सके। 40-50 मकान को नोटिस दिया गया है। दूसरी तरफ वो जो Landslide का हिस्सा आपको दिख रहा है उसके ऊपर भी 40-50 मकान यानी 50 से अधिक मकान है जिन्हें नोटिस दिया गया। लेकिन सामने में कुछ लोग हमें दिख रहे हैं, प्रशासन ने उन्हें नोटिस दिया है कि नहीं ये बताना फिलहाल मुश्किल है। लेकिन NDRF के लोग क्रेन के साथ तैनात है ताकि मलबे को हटाया जा सके। तो पूरा का पूरा इलाका आप देख सकते हैं किस तरह भारी बारिश के बाद Landslide और बाढ़ ने यहाँ कहर बरपाया है Shimla के अंदर। Shimla की के अंदर अलग-अलग जगहों पे Krishna Nagar इलाके में, और मुख्यमंत्री ने भी यहाँ का वीडियो ट्वीट किया था और बताया था कि कितना भयावह और दर्दनाक हादसा है। एक व्यक्ति की मौत हुई है यहाँ और एक से दो लोगों के फंसे होने की आशंका है, NDRF के अधिकारियों ने हमें बताया। तो लगातार rescue operation जारी है और लेकिन यहाँ आसपास के मकानों पर खतरा अभी भी मंडरा रहा है। कैमरा पर्सन दिनेश देहड़ी के साथ नीरज कुमार, News18 India, Shimla.